कभी कभी कोई कोई चीज़ कहीं के लिए अलग होती है तो वहीं कहीं देश और किसी राज्य के लिए वो स्वागत मानी जाती है। किसी भाषा किसी भाषा में कोई वस्तु, कोई शब्द सम्माननीय होता है तो वही दूसरी भाषा में अपमानजनक भी होता है। तो भाषा परिवर्तन होते ही शब्दों का अर्थ, क्रियाओं का अर्थ, मंगल और अपमान का अर्थ बदल जाता है। जैसे ही प्रांत बदल जाता है वैसे ही क्रियाएं बदल जाती है, धर्म कर्म जो नीति नियम है बदल जाते हैं। पर इन सारे संसार में एक ही चीज़ एक जैसी रहती है, वो है prem. वो उड़ियन हो या अंग्रेज हो या हिंदू हो या ईसाई हो, prem में कोई बदलाव नहीं होता। वही भाषा सांप भी समझता है तो वही भाषा भगवान भी समझते हैं। एक ही भाषा है, उसमें कोई नीति नियम नहीं है। आप जैसा कर सकते हो वैसा करो। एक prem ही ऐसा है जिसके लिए कोई नीति नियम नहीं है, पर बस prem करो, परमात्मा को करो, प्रत्येक प्राणी को करो, उसकी कोई भाषा नहीं, उसके लिए कोई नियम नहीं, उसके लिए कोई नीति नहीं। वो हर व्यक्ति का अपना तरीका होता है, हर व्यक्ति की अपनी एक क्रिया होती है, हर व्यक्ति का अपना शब्द। आप अंग्रेजी में पर, परमात्मा से बात करो तब भी, भी वो उत्तर देते हैं, हिंदी में करो तब भी, भी मिलेगा, सिंधी में करो तो भी मिलेगा, उसके लिए कोई नियम नहीं है। मनुष्य सीमित है इसीलिए प्रांत में बंधा हुआ है, मनुष्य सीमित है इसीलिए जाति में बंधा हुआ है, पर prem की कोई जाति नहीं होती। वो सर्प को prem दो तो भी वो वश होता है और भगवान को दो तो भी वो वश होता है। तो सारी जातियों में वो एक ही, सारी विषमताओं में अगर एक ही समता कोई है तो उसका नाम है prem. एक ही समानता है जो सबके पास अधिकार है। आप कर सकते हैं, काला कर सकता, गोरा कर सकता, माई कर सकती, भाई कर सकते, सब कर सकते हैं। एक ही समानता परमात्मा ने दी है ईश। तो उस prem के अधिकार का सदुपयोग करना चाहिए। prem जब बहुत शुद्ध है, विशुद्ध है, prem जब शरीर में अटकता है तो उसे आसक्ति कहते हैं, और prem जब सद्भाव में व्यापक हो जाता है तो उसे विशुद्ध prem कहते हैं। prem जब कुछ लेने का की क्रिया में होता है तो उसे मोह कहते हैं, उसे वासना कहते हैं, और prem जब देने में होता है तब उसे त्याग कहते हैं और तपस्या कहते हैं। तो हमने prem का स्वरूप अलग-अलग कर दिया है। शरीर के साथ बंधकर हम कामनामय हो गए और कामनाओं से ऊपर उठो तो हम राममय हो गए।
है तो prem ही ना, prem ही के भिन्न भिन्न स्वरूप है और prem करने का अधिकार सबको है, सबको। यहाँ तक कि शिशुपाल ने भी परम भगवान से prem किया, तो शिशुपाल ने तो शत्रुता की ना वैसे, पर prem तो एक से हुआ ना, चाहे शत्रु भाव से हुआ, पर हुआ तो ना। नारद जी ने पूछा krishna से कि शिशुपाल ने आपको सौ गाली दी और उसकी मुक्ति हो गई, ऐसा कैसे हो सकता है? उसको कोढ़ हो जाना चाहिए क्योंकि उसने भगवान को गाली दी। वो मर जाना चाहिए, उसे पागल हो जाना चाहिए था, उसे मानसिक संतुलन खो देना चाहिए था, क्योंकि आप परमात्मा हो, आप भगवान हो, और उसने गाली आपको दी है। फिर भी उसकी वही मुक्ति कैसे जो योगियों की होती है? उसकी भी आपने जब उसका सिर काटा तो उसकी भी आत्मा आप में विलीन हो गई, जैसे शबरी की हुई, जैसे और भक्तों की होती है। क्या फर्क है फिर? तो krishna ने बहुत सुंदर उत्तर दिया। krishna ने कहा कि मैं ये नहीं देखता कि वो शत्रु भाव से भजता है कि वो मित्र भाव से भजता है, वो गाली देता है या मेरा सम्मान करता है। मैं केवल ये देखता हूं कि वो किससे कर रहा है, मुझसे कर रहा है, चलेगा। ऐसा prem का फल देने वाला और कोई भगवान है हो ही नहीं सकता जो शत्रु को का भी उद्धार कर देवे। तो prem के लायक तो परमात्मा ही हुए ना। आप अगर माता पिता को का अपमान करते हो या माता पिता की मर्यादा का उल्लंघन करते हो, नहीं करना चाहिए, पर अगर हाँ बच्चे के द्वारा होता है तो माता पिता भी कोई ना कोई स्टेप लेते हैं, निकाल देने का, डांटने का, अलग कर देने का, हिस्सा काट देने का, आदि आदि जो कुछ भी कर सकते हो। पर परमात्मा तो कोई गाली देता है तो भी उसकी मुक्ति होती है। तो वास्तविक prem का अधिकारी तो परमात्मा ही हुए ना, कि हमारे हमारे शत्रु भाव से, मित्र भाव से, अपमान भाव से, किसी भी भाव से अगर भजता उसको है, गाली भी उससे, झगड़ा भी उससे, prem भी उससे, ताने भी उससे, फरियाद भी उससे, तो केवल अगर मध्य में वो है तो वो उसका उद्धार भी वैसा ही होता है। ये बात और है, आप ये कहो कि उस वो शत्रु भाव से भी भजा तो उद्धार हो गया, तो हम भी उसी भाव से भजते। अगर आप उसी भाव से भजते तो आपको भक्ति का रस नहीं आएगा। भक्ति का रस चाहिए वो बहुत सुंदर है, भक्ति का रस चाहिए तो prem भाव से भजना। उद्धार तो दोनों का बराबर होगा, क्योंकि कंटेंट क्या है वो ईश्वर नहीं देखते, पर मुख्य क्या है, विषय क्या है।
तो ऐसा परमात्मा हो जो शत्रु भाव से भी भजे तो ये उत्तर देता है कि मैं नहीं देखता कि उसने मुझे गाली दी, मैं ये नहीं देखता कि उस मेरे शत्रु है, मैं ये देखता हूँ कि शत्रुता किससे, गाली किसको दी, मुझे ना, तो कहीं ना कहीं उसके चिंतन में मैं तो हूँ, इसी का फल दिया मैंने। ऐसा कहीं देखा है आपने? शत्रु भाव का भी प्रेमपूर्ण उत्तर हो, ये कभी देखा है? ये परमात्मा दे सकता है। तो परमात्मा इतना प्रेम का उत्तर पॉजिटिव देते हैं तो प्रेम लेने के अधिकारी भी तो वही हैं और आपको देने का भी कर्तव्य है। पति पत्नी का प्रेम एक सीमा में है, एक सीमा में बंधा रहता है, आज है कल नहीं भी है, आज ज़्यादा है कल कम भी हो सकता है। पर अगर परमात्मा को दिया प्रेम है तो वो अनंत गुना आपको भक्ति रस देता है। उसी रस में रहना भी चाहिए।